तो गाइस अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से गूगल अड़ोर अकाउंट क्रेट करना चाते हैं अपनी वीडियो को प्रमोट करने के लिए या तो किसी भी प्रोडाक्ट को प्रमोट करने के लिए या तो अपने वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए तो आप किस तरह स इस वीडियो को आप पूरा कम्प्लेटली दिख लेते हैं तो आप आसानी से उस सारी चीजे समझ पाओगे प्लास दोस्तों मैं अपने ही मोबाइल फोन से आपको एक गूगल एड़ाड एकाउन क्रेट करके दिखाऊंगा बस आपको इस वीडियो को पूरा कम्प्लेटली दिखना है तो गास चलिए हम वीडियो में आगे बरते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर दोस्तों नए है तो इस चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नोटिविशन बटन पर आल क्लिक कर देना क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह की वीडियो हमेशा मिलता रहेगा तो गास चलिए आईए हम वीडियो में आगे बरते हैं तो गास अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से एक नया गूगल एडवाड अकाउंट क्रेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा कंप्रेटली देखना है तो गास चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तो गूगल एडवाड अकाउंट क्रेट करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है आपको अपने फोन के अंदर जो क्रोम ब्राउजर होता है आपको उसी क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है देन आपको सर्ज बर में जाना है जाकर आपको यहाँ पर Google Ads लिखकर आपको सरच करना है जैसे आप Google Ads लिखकर सरच करोगे तो सबसे उपर आपको जो website दिखेगा आपको उसी website पर click कलना है तो आप जैसे ही click करोगे आपके सामने कुछ इसतासे interface आजाएगा सो गाइस यहाँ पर Google Ads आपको 20,000 रुपाई फ्री में क्रेडिट दे रहा है तो इस 20,000 रुपाई क्रेडिट को आप लेकर अपने वीज बढ़ा सकते हैं वीडियो की तो आप इस 20,000 रुपाई को आप किस तर से यूज करोगे अपने एकाउंट में किस तर से क्रेडिट करोगे मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा बस आप जो है Google Ads एकाउंट को क्रेट करने का प्रोसेस पहले देख लीजिए सो गाइस यहाँ पर आपको सिंपल सा करना का है स्टार्ट नाव आपको नीचे दिखेगा इसी स्टार्ट नाव पर आपको क्लिक करना है जब आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक और पेज ओपन होकर आएगा यह थोड़ा लोडिंग होने में देर हो सकता है आपके सामने एक पेज आएगा ओपन होकर तो यहाँ पर सबसे उपर आपको लिखा हुआ होगा योर बिजनेस नेम यानि आप जिस नाम से अकाउंट बनाना चाहते हैं यहाँ पर जिस नाम से आपको create करना है अकाउंट आपको उस नाम को enter करना है तो आप चाहे तो अपना नाम भी यहाँ पर enter कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं किसी भी नाम से आप account create कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने फिलाल अपना चैनल का नाम को enter किया है तो guys अपने चैनल नाम को enter करने के बाद यहाँ पर आपको एक next का option मिलेगा आपको इसी next पर click कर लेना है जब आप next पर click करोगे तो आपके सामने कुछ इसतर से इंटरफेस आजाएगा तो guys यहाँ पर आपको अपने website को enter करना है तो आपकी जो भी website अगर आपके पस कोई website है तो आप उस website का नाम को यहाँ पर enter कर सकते हैं अगर आपके पास कोई website नहीं है तो simple सा आपको करना क्या है आपका यूटूब चैनल है आपको उस YouTube चैनल को open कर लेना है then यहां पर right corner में उपर की तराब आपको 3 dot मिलेगा आपको इसी 3 dot पर क्लिक कर लेना है then यहां पर आपको share option मिलेगा आपको इसी share वाले option पर क्लिक कर ल प्र यहां पर आपको पेस्ट कर देना है पेस्ट करने के बाद यहां पर आपको एक next का option मिलेगा आपको इसी next पर click कर लेना है जब आप next पर click करोगे तो थोड़ी देर आपकी YouTube चैनल है आपकी चैनल को थोड़ा सा करेगा फिर आपके सामने कुछ इस तर से आपकी YouTube चैनल को सो करेगा देन आपको स्कॉल करके नीचे आना है आने के बाद यहां पर आपको एक next का option मिलेगा आपको इसी next पर click कर लेना है जब आप next पर click करोगे आपके सामने कुछ इस तर से इंटरफेस आजाएगा तो यहां पर आपको कुछ option मिलेंगे आपको simple सा करना क्या है यहां नीचे आपको get more views and engagement on YouTube का option मिलेगा आपको इस पर click कर लेना है क्यूंकि आपने जो है अपना website का हमने अपनी YouTube चैनल का link को जो है यहां पर enter क्या है अपनी video की views बढ़ाने के लिए तो यहां पर चाया किसी भी चीज के लिए करे बस आपको नीचे यहां पर get more views and engagement on YouTube पे इस पर click कर लेना है then click करने के बाद guys यहां पर आपको next का option मिलेगा आपको इसी next पर click कर लेना है जब आप next पर click करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आजाएगा let's create your video add तो simple सा आपको करना का है यहां पर आपको कुछ भी enter करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल नीचे आना है यहां पर आपको एक switch to export mode का option मिलेगा गौर से रेखें यहां पर नीचे आपको एक लिखा हुआ है switch to export mode आपको इसी switch to export mode पे click कर लेना है जब आप इस पर click करोगे त open होकर थोड़ा सा रिलोड होने में time लग सकता है तो कुछ इस ता से पे जाएगा आपको थोड़ा नीचे आना है आकर यहां पर आपको एक option मिलेंगे create an account without a campaign आपको एसी create an account without a campaign पे click कर लेना है जब आप इस पर click करोगे आपके सामने इस ता से इंटरफ्रेस है जाएगा आपकी account की settings जो है वो confirm करने के लिए कहा जाएगा simple सा यहां पर आपकी जो भी country है वो दिख जाएगा जो time zone है जो rupees इंडियान rupees है वो दिख जाएगा अगर आपकी country कोई अलग है तो आप चाहे तो यहां से change भी कर सकते हैं then करने के बाद यहां पर आप continue का option मिलेगा आपको इसी continue पर क्लिक कर लेना है जब आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक और पेज आएगा कुछ इस तरह से थोड़ा सा reload होगा होने के बाद आपके सामने एक और पेज कुछ इस तरह से यहां पर open होकर आजाएगा तो simple सा आपको करना का है नीचे आना है आकर आपको यह पर जो है add payment method का option मिलेगा आपको इसी add payment method पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर आपको account create करते time जो है payment method को add करना है कि इससे पहले जो था ये rule नहीं था लेकिन अभी आपको account create करते time आपको payment account को add करना है तो add करने के लिए this simple सा यहा पर आपको प्लास का कुन दिखेगा आपको एसी प्लास बाले आइकोन पे क्लिक करना है दन क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप चाहो तो दिखेगे तो चलिए हम यहाँ से अपना कार का नंबर एकस्पारी कोड और सिकुरिटी कोड यहाँ से हम एंटर कर देते हैं तो यहाँ पर हमने अपना कार नंबर यहाँ पर एंटर कर लिया है अब कार नंबर को एंटर करने के बाद गाइस यहाँ पर जो चेक बॉक्स हाई ह से हम ऐसे ही रहने देंगे then यहाँ पर नीचे आपको save card का option मिलेगा आपको इसी save card पर click कर लेना है जब आप इस पर click करोगे तो आपने जो भी card data से आप पर enter किया है वो यहाँ पर save हो जाएगा then save होने के बाद guys यहाँ पर आपको एक चीज और काम करना है यहाँ पर आपको payment profile का option मिलेगा आपको इसी payment profile पे अपना जो profile होता है इस profile पे आपको अपना profile जो है enter करना है कुछ इस तरह से आएगा आपको इस phone को जो है fill up करना है तो simple size इस fill up करने के बाद जो भी है state, finco, town, सब कुछ आप fill up कर दीजीए then fill up करने के बाद यहाँ पर आपको create का option मिलेगा इस create पे आप जैसे ही create क्लिक करोगे तो आपकी जो है account create हो जाएगा then जैसे ही आप save पे क्लिक करेंगे तो आपकी payment profile जो है यहाँ पर create हो जाएगा then create होने के बाद आपकी payment profile और payment methods create करने के बाद आपको बिल्कुल नीचे आना है आने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा no का आपको इसी no पे click कर लेना है then यहाँ पर आपको एक submit का option मिलेगा आपको इसी submit पे click कर लेना है जैसे ही आप submit पे click करोगे तो यहाँ पर आपको जो है security code आपना जो भी card आपने enter किया है उसका जो code होता है security code आपको उसी security code को enter करना है तो चलिए यहाँ पर हम अपना security code को enter कर देते हैं तो guys यहाँ पर हमने अपना security code को enter कर लिया है enter करने के बाद guys नीचे आपको यहाँ पर एक verify का option मिलेगा आपको इसी verify वाले option पर click कर लेना है जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपकी एकाउंट हो जाएगा कुछ इस तरह से आपकी एकाउंट बन कर आ जाएगा इसी तरह से आप अपने Google AdWords एकाउंट को create कर सकते हैं आपको एफ वीडियो समझ में आ गया होगा कि किस्तर से आप जो है अपने एपोन से Google AdWords एकाउंट को create कर सकते हैं तो गयाईश इस Google AdWords एकाउंट को आप यहुच करके अपनी वीडियो पर ज़ादा से ज़ादा भ्यूज ला सकते हैं और अपनी चैनल को ज़ादा से ज़ादा जल्दी से प्रोमोट कर सकते हैं आप बस जाकर उस वीडियो को देख लीजिए आपको यहां पर वीडियो दिख रहा होगा इस वीडियो पर क्लिक करके आप जो अपने वीडियो पर कम पैसे में ज्यादा भी उस किस्ता से ला सकते हैं बस इस वीडियो पर क्लिक करके आप जो है अपने वीडियो को प्रमोट क कर सकते हो आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू